एक बार फिर से आपका स्वागत है GK plus पर। आज हमारा विषय है मिशन महाशक्ति। भारत ने 27 मार्च 2019 को अंतरिक्ष में महाशक्ति का दर्जा हासिल किया था। भारत ने पृथ्वी की निचली कक्षा में 300 किलोमीटर दूर एक सैटेलाइट को मार गिराया। भारतीय वैज्ञानिकों ने इस अभियान को मिशन शक्ति नाम दिया था। भारतीय रक्षा अनुसंधान संगठन अर्थात DRDO के वैज्ञानिकों ने महज तीन मिनट में इस मिशन को अंजाम दिया। भारत ने उड़ीसा के तट के पास एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप लॉन्च कॉम्प्लेक्स से एंटी सैटेलाइट मिसाइल का परीक्षण किया था। यह DRDO की ओर से एक तरह का तकनीकी मिशन था। मिसाइल के परीक्षण के लिए जिस सैटेलाइट को निशाना बनाया गया वह भारत के उन उपग्रहों में से है जो पहले ही पृथ्वी की निचली कक्षा में मौजूद हैं। इस परीक्षण के तहत DRDO ने अपने सभी तय लक्ष्य को हासिल किया। भारत ने इस मिशन को पूरी तरह से स्वदेशी तकनीक के ज़रिए अंजाम दिया। एंटी सैटेलाइट मिसाइल भी स्वदेश निर्मित ही थी। इस परीक्षण के साथ ही भारत अंतरिक्ष में ताकत के मामले में अमेरिका, रूस और चीन के क्लब में शामिल हो गया है। मिशन शक्ति के बाद भारत इस तकनीक को हासिल करने वाला विश्व का चौथा देश बन गया। इस मिशन में पूरी तरह से भारत में तैयार एंटी सैटेलाइट मिसाइल मिसाइल का इस्तेमाल किया गया। इसमें DRDO के बलिस्टिक मिसाइल डिफेंस इंटरसेप्टर का इस्तेमाल किया गया था। इस परीक्षण से पैदा हुआ मलबा आने वाले कुछ सप्ताह में धरती पर गिरेगा, यह आसमान में नहीं फैलेगा। इससे पर्यावरण को कोई नुकसान नहीं होगा। वित्त मंत्री अरुण जेटली ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में साफ किया कि तीन हफ़्ते में यह मलबा स्वतः साफ हो जाएगा। भारत लंबे समय से स्पेस में सफलताएँ हासिल कर रहा है। बीते पाँच सालों में यह रफ्तार और तेज हुई है। मंगलयान मिशन की सफल लॉन्चिंग हुई है। इसके बाद सरकार ने गगनयान मिशन को भी मंजूरी दी है। भारत का बाहरी अंतरिक्ष में हथियारों की रेस में शामिल होने का कोई इरादा नहीं है। यह सिर्फ़ इसलिए किया गया है ताकि कोई संदिग्ध सैटेलाइट भारतीय अंतरिक्ष सीमा में प्रवेश न कर सके। इससे दुश्मन देशों के लिए भारत की जासूसी करना मुश्किल होगा। इसके अलावा अंतरिक्ष में भारत के संसाधनों की भी सुरक्षा सुनिश्चित की जा सकेगी। भारतीय रक्षा अनुसंधान संगठन के वैज्ञानिकों का यह परीक्षण किसी देश के खिलाफ नहीं है। भारत की अंतरिक्ष क्षमताएँ किसी देश के खिलाफ नहीं है और न ही इनका कोई सामरिक उद्देश्य है। तो ये थी मिशन शक्ति के विषय में कुछ जानकारी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आगे भी ऐसी जानकारियाँ मिलती रहे। फिर मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।